Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं बीएल के बारे में, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के बारे में। करेंटली डेली चार्ट पर हैं और हमारे मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है स्टॉक एनालिसिस के लिए, तो सिंपली हम इसका चार्ट बनाते हैं। सबसे पहले मैंने इसमें बाइंग सजेस्ट किया था three zero five three zero six something. यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन आ रहा था और एक रेंज, फ्लैट रेंज मैंने आपको बनाकर दिया था ये वाला लेवल कि यहाँ पर एक ब्रेकआउट अगर आपको देखने के लिए मिलता है तो आप बाइंग प्लान कर सकते हैं, ठीक है, इस रेंज के आसपास। लेकिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो ट्रेंड लाइन लगता है उसके ऊपर कोई भी बहुत कंफर्मेशन आपको देखने के लिए नहीं मिला है। मतलब अगर आप थर्टी मिनट चार्ट देख लेंगे या कोई भी अगर आप फिफ्टीन मिनट का चार्ट देखेंगे तो यहाँ पर इसके ऊपर कोई भी प्राइजेक्शन या कोई भी कंफर्मेशन नहीं है, राइट। मैं दिखा भी देता हूँ एक सेकंड आपको ये। तो ये जो ट्रेंड लाइन मैंने उस टाइम में लगाकर आपको दिखाया था इस टाइप का, तो इसके ऊपर अगर आप देखोगे तो ब्रेकआउट आपको दिखेगा, लेकिन कोई भी क्लोजिंग नहीं है। ये मैंने जस्ट आवरली चार्ट ओपन किया हुआ है, आप थर्टी मिनट भी चार्ट ओपन कर सकते हैं। ये थर्टी मिनट का चार्ट है। तो अभी अगर आप देखें तो कोई ना प्रोजेक्शन इसके ऊपर बना है, ना ही इसके ऊपर कोई क्लोजिंग आया है ऐसा जहां पर एक बहुत कॉन्फिडेंस के साथ हम बाइंग कर पाएँ या एक ब्रेकआउट आपको शो कर रहा हो स्ट्रेंथ के साथ। तो कभी भी ब्रेकआउट जब आप प्लान कर रहे हैं तो डायरेक्टली प्लान मत करिए स्टॉक में, क्योंकि आप उसको डेली बेसिस पर होल्ड करने वाले हैं। तो एटलीस्ट थर्टी मिनट में आवरली चार्ट में एक अच्छा क्लोजिंग आने दें, जैसे इस टाइप का कैंडल जो यहाँ पर बना हुआ है, इस टाइप का एक अच्छा अच्छा साइज का कैंडल बन जाए या फिर एक अच्छा प्रॉपर प्रोजेक्शन बना दे। अगर ओपनिंग का कैंडल है, सपोज नाइन फिफ्टीन का ही कैंडल है, यहाँ पर क्लोज हो गया, तब भी बाय नहीं करना, क्योंकि नाइन फिफ्टीन का कैंडल क्या है, एक मोमेंटम में बन जाता है, then stock बाद में फॉल कर जाता है। तो जब तक एक कंफर्मेशन ना आए कभी भी स्टॉक में बाइंग नहीं करना चाहिए, राइट। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये ब्रेकआउट नहीं आया है जो मैंने वहां पर सजेस्ट किया था आपको। दो वीक पहले का वीडियो जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम अभी की बात करते हैं तो स्टॉक ब्रेकआउट तो किया नहीं है वहां पर, और अभी ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल रहा है ओवरऑल, जो कि यहाँ पर एक अच्छा इसका सपोर्ट बनकर आता है टू सेवेंटी, टू एटी का लेवल का, राइट। आज के डेट में करीब टू पॉइंट सेवन परसेंट से माइनस है। और यहाँ पर जो मैंने ये वाला जो लेवल आपको सजेस्ट किया था, ये किसके अगर ब्रेकआउट बनता है तो हम बाइंग प्लान कर सकते हैं। तो अभी अगर आप देखोगे तो एग्जैक्टली एज अ रेजिस्टेंस ये यूज हुआ और वहां से अभी सेलिंग आना स्टार्ट हुआ है। एक रेजिस्टेंस three twenty three twenty five के लेवल पर भी बनेगा। फिलहाल के लिए अगर हम अभी बात करें तो स्टॉक कंप्लीट नेगेटिव आपको देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर एक फ्रेश ब्रेकडाउन स्टॉक ने दिया है और इस ब्रेकडाउन के अकॉर्डिंग ये लेवल सपोर्ट बनकर आता है जो कि करीब टू एट्टी का लेवल है। लेकिन अगर यहाँ से फॉल करना स्टार्ट करेगा तो इसका जो मिनिमम टारगेट निकल कर आएगा वो करीब टू सिक्सटी का लेवल होने वाला है। तो ये लेवल्स हमें देखने के लिए मिल सकते हैं। अब प्रॉब्लम इसमें क्या है, जो यहाँ पर ये न्यूज़ बेस्ड मोमेंटम हुआ था, इसने यहाँ पर चार्ट खराब किया हुआ है। तो मोमेंटम कहाँ पर कैसा हो जाएगा आप कुछ बहुत ज़्यादा कह नहीं सकते हैं फिलहाल में। लेकिन ये लेवल ब्रेकडाउन हुआ तो डेफिनेटली एक सेलिंग आपको मिलने वाला है। मिनिमम टेन परसेंट और मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव परसेंट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। टेन परसेंट मतलब टू नाइन्टी से टू सेवेंटी का लेवल, जो कि ये लेवल बनता है। और अगर हम ट्वेंटी फाइव परसेंट जाते हैं तो करीब करीब टू ट्वेंटी के आसपास तक के लेवल्स आपको देखने के लिए मिल सकते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम बाइंग यहीं से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। वीकली चार्ट अगर आप देखेंगे ये तो 220 इसका मेजर ब्रेकआउट भी है, यहाँ पर 12 परसेंट माइनस था और इसके बाद अगर आप देखोगे ये ये जो लेवल रहा है इसका 220 का, ये इसका मेजर सपोर्ट और रेजिस्टेंस का लेवल रहा है। मतलब अगर हम नॉर्मली देखें, एक ही कैंडल का मूव है वैसे तो, लेकिन फिर भी एक अच्छा खासा करेक्शन था और यहाँ पर भी इसने इसको रिटेस्ट किया है। तो ये इसका इंपॉर्टेंट लेवल बन जाएगा, यहीं से रिवर्स हुआ था। तो यहाँ तक आप मैक्सिमम प्लान कर सकते हैं करेक्शन का। तो फिलहाल नेगेटिव दिख रहा है, अवॉइड करके चलिए अगर आप बाय प्लान कर रहे हैं। बाइंग ऑलरेडी किया हुआ है तो अपना स्टॉप लॉस आप कहीं ना कहीं इसमें देख सकते हैं, क्योंकि अगर ये लेवल ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हुआ तो फ्रेश लेवल ओपन होंगे डाउन साइड पर और ये प्रॉपर चेंज कर जाएगा शॉर्ट टर्म से लेकर मिड टर्म नेगेटिव के लिए। ऐसे किसी भी स्टॉक पर अगर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.